Hello friends, welcome to health care hub channel. आज हम वीडियो पर नोपाइल कैप्सूल के बारे में बात करते हैं, लेकिन इससे पहले एक बार आपको याद दिलाऊं, अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सके। साथ ही जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो आइए हम नोपाइल कैप्सूल के बारे में बात करते हैं। यह कैप्सूल आंतरिक और बाहरी बवासीर, गुदा विदर के चिकित्सा प्रबंधन और सर्जरी के बाद बवासीर की पुनरावृत्ति की रोकथाम के लिए किया जाता है। बवासीर एक पीड़ादायक स्थिति होती है जिसमें गुदा के आसपास और मलाशय की निचले हिस्से के अंदर मुलायम टिश्यू में आंतरिक और बाहरी नसें रक्त के अटकाव के साथ सूज जाती हैं। यह नसें गुदा क्षेत्र से बाहर उभरी हुई देखी जा सकती हैं। बवासीर में अक्सर रक्त बहता है जिससे खुजली व परेशानी होती है। इन मामलों में आमतौर पर जलन और रक्त बहाव होता है जिससे खुजली होती है। रक्त वाहिनियों की दीवारें फैल जाती हैं और थक्के जम जाते हैं जिससे सूजन और पीड़ा और बढ़ जाती है। आमतौर पर कब्ज के कारण बवासीर होता है और कब्ज का कारण कम रेशेदार भोजन है। इसे पाचक संबंधी विकार के रूप में वर्गीकृत किया गया है जो क्रोनिक कब्ज के कारण होता है और मलाशय क्षेत्र में अपशिष्ट पदार्थों के एकत्र होने से बवासीर उभरता है। जब मल निकालने के लिए जोर दिया जाता है तो इस दबाव से पेट के अंदर दबाव बढ़ता है जिससे मलाशय के आसपास रक्त वाहिनियों में सूजन आ जाती है। इन कारणों से बवासीर होने की संभावना बढ़ जाती है और आमतौर पर पाचन अग्नि की कमी से बवासीर होता है, इसलिए इसके उपचार व रोकथाम के लिए उचित विहार आहार विहार आवश्यक है। बवासीर और गुदा के फिशर के उपचार के लिए नोपाइल एक क्रांतिकारी आयुर्वेदिक मिश्रण है। इसमें स्वर्ण, गेरू, गुलवेल सत्व और अर्शकुठार रस के गुण समाये हैं जो इसके लक्षणों से राहत देकर विकार दूर करता है और यह बवासीर से जुड़ी पुरानी कब्ज को ठीक करता है। नोपाइल एक रोगाणुरोधी के रूप में भी कार्य करता है और शरीर में माइक्रोबियल संक्रमण को रोकता है। नोपाइल कैप्सूल सहनशीलता योग्य है और प्रतिकूल प्रभावों से मुक्त है और शुरुआत में ही उपचार करने पर बवासीर के अधिकांश मामलों को बिना ऑपरेशन से ठीक किया जा सकता है। अगर स्थिति का सही तरीके से इलाज नहीं कराने पर इसे ठीक होने में बरसों लग जाते हैं, इसलिए शीघ्र उपचार की सलाह दी गई है। नोपाइल कैप्सूल दिन में तीन बार तीस से साठ दिन तक लेने की सलाह दी जाती है।
इसके बाद दिन में एक कैप्सूल छः सप्ताह तक लें। इससे बवासीर वापस होने से रोकने में मदद मिलेगी। और पुराने मामलों में और गुदा फिशर में शल्य क्रिया के बाद लंबे उपचार के रूप में रोजाना एक कैप्सूल दिन में तीन बार छः से बारह माह तक लेने की सलाह दी जाती है। और त्वरित राहत के लिए सुझाया गया आहार परहेज का सख्ती से पालन करना चाहिए। और किसी भी दवा का सेवन चिकित्सक की निगरानी में लेना बेहतर होता है।